Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके आंसर स्क्रिप्ट की रीवैल्यूएशन के बारे में और इस बारे में भी कि आप अपनी आंसर स्क्रिप्ट को कैसे ऑब्टेन कर सकते हो, कैसे आप उस आंसर स्क्रिप्ट को अपने पास मंगा सकते हो। तो इसके लिए इग्नू ने ऑनलाइन पोर्टल ओपन कर दिया है। न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन में ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको दूसरे पेज की तरफ डायरेक्ट किया जाएगा जहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है, जिसके बाद आपके पास यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगी। ये कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जिन्हें आपको पढ़ना होगा अप्लाई करने से पहले। एक चीज़ आप यहाँ पर देख लीजिए कि ये वो कोर्सेज़ हैं जिनके लिए आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो और इसके अंदर वो सारे कोर्सेज़ हैं जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस टाइप उनका एग्जामिनेशन हुआ था। ओ एम आर सीट पे जिन भी कोर्सेज़ के एग्जामिनेशन हुए हैं उन सभी कोर्सेज़ के लिए आप आंसर स्क्रिप्ट और ना ही रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इन दोनों में से कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है इन सभी कोर्सेज़ के लिए। आप कोर्सेज़ देख लीजिए। ये है P C O zero one, O M T one zero one, O S S one zero one, B D P, B T S या फिर बी सी ए के ये courses, B S S F one zero one और F S T zero one. फिर B P C H H N के यहाँ पर B N S zero four one और B N S zero four two C L I S के कोर्सेज हैं। फिर यहाँ पर C B C S based जो बैचलर और ऑनर्स डिग्री के प्रोग्राम्स हैं उनमें B E V I one eight one के जो कोर्सेज हैं, कोर्स है, इसके लिए आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। एक और चीज़, सबसे पहले यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में लिखा हुआ है तो मैं आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस बता देती हूँ। इसे आप डाउनलोड करके भी देख सकते हो जनरल इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करके। तो ये वो नोटिफिकेशन है जो जनरल इंस्ट्रक्शंस में लगाई गई है, आपको यहाँ से पढ़ लेना होगा। और यहाँ पर जो रूल्स हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले रीवैल्यूएशन ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए क्या क्या रूल रहने वाला है। तो सबसे पहले जो फीस है वो यहाँ पर क्लियर कर दी गई है कि आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ लगेंगे पर कोर्स आंसर स्क्रिप्ट को रिवैल्यूएट कराने के लिए। आपको जितने भी कोर्सेज़ के लिए रिवैल्यूएट कराना हो उतने कोर्सेज़ में आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। एक और चीज़ की वन मंथ के अंदर अंदर ही स्टूडेंट जो है रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ। मान लीजिए आपका रिजल्ट आज ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च को डिक्लेयर हुआ है तो आप वन मंथ के अंदर अंदर यानी कि अप्रैल में ट्वेंटी फिफ्थ से पहले पहले ही आपको रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करना होगा। एक और चीज़ यहाँ पर दी गई है और ये डेट कब एवेलुएट होगा, कब से कब तक इसको जोड़ा जाएगा, कैलकुलेट किया जाएगा। तो जिस दिन भी आपका रिजल्ट इग्नू की वेबसाइट पे प्लेस किया गया उस दिन से इस चीज़ की काउंटिंग स्टार्ट की जाएगी। रीवैल्यूएशन के बाद यहाँ पर कहा गया है कि जो भी आपके बेटर मार्क्स होंगे, आपके पास अब दो मार्क्स हो जाएंगे। एक तो आपका ओरिजिनल मार्क्स है जो ऑलरेडी आपको लगा दिया गया है और दूसरा मार्क्स वो होगा जो रीवैल्यूएशन के बाद मार्क्स बनेगा। तो इन दोनों में से जो भी बेटर होगा वही मार्क्स आपके रिजल्ट कार्ड में, ग्रेड कार्ड में अपलोड किए जाएंगे। एक और चीज़ की मान लीजिए कि आपके जो मार्क्स हैं वो ना ही तो इंक्रीज़ हुए ही नहीं, तो फिर क्या होगा, तब कोई भी नया मार्क्स नहीं लगाया जाएगा। तो इसके लिए आपको एक रिवाइज्ड स्टेटमेंट इग्नू की तरफ से उस स्टूडेंट को इशू किया जाएगा। ये रिवैल्यूएशन का जो प्रोसेस है आपके आंसर का, आंसर स्क्रिप्ट का, उसमें थर्टी डेज़ का टाइम लगेगा। मिनिमम टाइम यहाँ पर थर्टी डेज़ का लिखा हुआ है। तो आप जब भी अपना रिवैल्यूएशन के लिए एप्लीकेशन सबमिट करेंगे उसके थर्टी डेज़ के अंदर अंदर आपको कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन ज़रूर वहाँ से मिल जाएगी। और यहाँ पर यही बात कह दी गई दोबारा से कि कौन-कौन से वो कोर्सेज हैं, कौन-कौन से वो टर्म्स हैं जिनके अंदर आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर लैब कोर्सेज हैं या फिर असाइनमेंट है, प्रोजेक्ट है, सेमिनार है या फिर कोई आपका इंटर्नशिप है जिसके अंदर आपको फेल कर दिया गया है, तो उसमें कोई भी रीवैल्यूएशन का प्रोसेस नहीं होगा। सिर्फ टर्म एंड एग्जामिनेशन जो हो रही है उसको, उसमें भी थ्योरी, उन्हीं के लिए आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये तो रीवैल्यूएशन के लिए बात हो गई। यहाँ पर अब टू नंबर का पॉइंट है जिसके अंदर रूल लिखे गए हैं obtaining photocopy of answer script. Answer script को ऑब्टेन करने के लिए क्या क्या रूल्स हैं वो आप देख लो। तो हंड्रेड रुपीज़ पर कोर्स यहाँ पर चार्ज किया जाएगा एक स्टूडेंट से। फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर अंदर आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा अगर आप आंसर स्क्रिप्ट चाहते हैं किसी कोर्स के लिए तो। और ये डेट भी वहीं से गिनी जाएगी जितने जितने तारीख को, जितनी डेट को आपको इग्नू की वेबसाइट पे आपका रिजल्ट जो है वो अपडेट कर दिया गया था। इसके बाद में यहाँ पर एक और बात लिखी गई है कि मान लीजिए कि अगर आपका कोई आंसर में पोर्शन है जो इवेलुएट नहीं किया गया है या टोटलिंग में कोई एरर है, तो इसको आपको पॉइंट आउट करने के बाद सबमिट करना है इग्नू में जा कर के, अपने आरसी में आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा इसके लिए, और उस कॉपी में आपको मार्क करना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ आपको लगता है कि जहाँ जहाँ आपको मार्क्स नहीं दिया गया। और ये काम आपको फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर कर लेना होगा जब आपको आपकी आंसर स्क्रिप्ट प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसके बाद अगर आप फिफ्टीन डेज़ के बाद जाते हैं तो कोई भी क्वेरी को वहाँ पर एंटरटेन नहीं किया जाएगा। इसके बाद में मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि आप अगर आंसर स्क्रिप्ट चाहते हैं और फ़ोटो मतलब आपने आंसर स्क्रिप्ट की रिवैल्यूएशन भी चाहते हैं तो दोनों चीज़ें आप एक साथ भी करा सकते हैं। अगर आप पहले रिवैल्यूएशन कराएंगे और बाद में अगर आप चाहते हैं कि अब आपको आंसर स्क्रिप्ट भी मिले तो ऐसा प्रोसेस ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर आपने पहले रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर दिया है और आपकी कॉपी प्रोसेस में जा चुकी है तो फिर वहाँ से आपको वो लोग आंसर स्क्रिप्ट नहीं दे पाएंगे। तो ये आपको पहले ही सोचना पड़ेगा कि आपको पहले आंसर स्क्रिप्ट मंगानी है साथ में या सिर्फ रीवैल्यूएशन के लिए ही अप्लाई करना है। अगर आपको दोनों ही चीज़ चाहिए तो आप दोनों को एक साथ ही प्रोसेस में डाल सकते हैं, दोनों के लिए एप्लीकेशन एक साथ ही डाल सकते हो। अभी हम आपको एप्लीकेशन भी फाइल करके दिखाएंगे किस तरीके से करना है। तो ये सारे प्रोसेस हैं जिनसे आप जिनको आपको फॉलो करना होगा, ये सारे रूल्स हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको कहा गया कि एक आपको स्कैन अपनी आइडेंटिटी कार्ड भी वहाँ पर अपलोड करनी है, बिना एप्लीकेशन वो बिना आइडेंटिटी कार्ड के आपका एप्लीकेशन फिर वहाँ पर मान्य नहीं होगा। और किसी भी असिस्टेंस के लिए आप इन सभी फ़ोन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो, कुछ ईमेल आईडीज़ भी दे रखी हैं तो आप इन सभी को पढ़ लेंगे। अब चलिए हम देखते हैं कि किस तरीके से आप अपने आंसर स्क्रिप्ट के लिए और रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो।
तो वो सारे रूल और रेगुलेशंस को जानने के बाद हम दोबारा से आ चुके हैं रीवैल्यूएशन के ऑफिशियल जो पोर्टल है आपके इग्नू की तरफ से उसके बारे उसकी तरफ। यहाँ पर नोट में लिखा हुआ है तो आप दोनों ही नोट को पढ़ लीजिएगा कि किस केस में आपको आंसर स्क्रिप्ट नहीं दी जाएगी, जैसा मैंने पहले आपको बताया। और एक और चीज़ यहाँ पर लिखा है कि आंसर स्क्रिप्ट और इवेलुएशन दोनों के लिए आप एक साथ भी प्रोसेस में यहाँ पर डाल सकते हो, एक ही साथ एप्लीकेशन दे करके। इसके बाद आपको डिक्लेयर पे क्लिक करना होगा जहाँ पर घोषणा लिखा हुआ है। इसके बाद I agree to proceed, जब आप यहाँ पर I agree to proceed पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको दोबारा से इसी पेज में नीचे आ जाना है। यहाँ पर दो चीज़ें आपको दिख रही हैं, term end June 2020 exam result और term end December 2020 exam result. आपको पता है कि जून में जो एग्जामिनेशन हुए थे वो सितंबर में हुए थे, तो उसमें भी रिजल्ट जो है वो अपडेट होता रह रहा है। तो इसके बाद में जो ये टर्म एंड एग्जामिनेशन वाले अभी जो दिसंबर वाले स्टूडेंट हैं वो इस पर क्लिक करेंगे और जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पर नए पेज पर आपको डायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है कि लॉगिन करना है, इनरोलमेंट नंबर डालना है, अपना प्रोग्राम डालना है और इसके बाद लॉगिन पे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक और बात कही गई है कि आपको जो अपलोड करना है अपना इग्नू का आईडी कार्ड, उसके लिए आप पहले से ही अपने पास एक फ़ाइल बना लीजिए, क्योंकि अगर आप आंसर स्क्रिप्ट चाहते हैं तो आपको इग्नू के आइडेंटिटी कार्ड को यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेती हूँ। लॉगिन करने के बाद हम इस पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टूडेंट की सारी इंस्ट्रक्शंस दिखाई जाएंगी, क्या-क्या आपकी इन्फॉर्मेशन है वो सारी बातें बताई जाएंगी और उसके अंदर आपको ये भी सेलेक्ट करना है कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कौन सा था, वो आपको ऊपर में ही मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर आ जाइए जहाँ पर एग्जाम और रिजल्ट लिखा हुआ है, result and exam related details, जहाँ पर पी एच ई फोर्टीन के लिए ऑब्टेन हुए हैं thirteen marks, maximum marks fifteen fifty थे। सेशन आपको यहाँ पर दे दिया है और रिजल्ट कब अपडेट हुआ ये बात भी यहाँ पर लिख दिया है। तो इस तरीके से आप इजीली यहाँ पर चेक कर पाएंगे कि कब यहाँ पर रिजल्ट जो है वो अपडेट किया गया है। इसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आना होगा request for revaluation and copy of answer script जहाँ पर लिखा हुआ है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, जहाँ पर आपको सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया पी एच ई फोर्टीन, क्योंकि इस स्टूडेंट का भी पी एच ई फोर्टीन का ही जो रिजल्ट है वो अपडेट किया गया है। फिर अप्लाइंग फॉर पे क्लिक करना है कि आप किस किस चीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हो। सिर्फ रीवैल्यूएशन के लिए तो आप सिर्फ रीवैल्यूएशन पे डालेंगे। अगर आपको सिर्फ आंसर स्क्रिप्ट चाहिए तो आप copy of answer script only करेंगे और आपको बोथ चाहिए तो आप दोनों पे क्लिक कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर दोनों पे के लिए क्लिक कर दिया तो यहाँ पर एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का टोटल चार्ज हो गया है, क्योंकि थ्योरी के लिए आपको पता है कि रीवैल्यूएशन के लिए आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देनी थी और आंसर स्क्रिप्ट के लिए हंड्रेड रुपीज़, और टोटल हो गया यहाँ पर एट हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़। इसके बाद में ऐड रिक्वेस्ट आपको तब दबाना होगा जब आपके पास और भी कोर्सेज होंगे जिनके लिए आपको रीवैल्यूएशन के प्रोसेस में अपने आंसर स्क्रिप्ट को देना है। इसके बाद आपको क्या करना होगा, इन स्टूडेंट ने अभी अभी ये भी सेलेक्ट कर लिया हमने यहाँ पर कि इनको आंसर स्क्रिप्ट भी चाहिए, तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करके चूज़ करना पड़ेगा वो फाइल जहाँ पर आपने अपनी I D card रख रखी है, जिसके बाद आप यहाँ पर चूज़ कर लेंगे और अपलोड पर दबाएंगे, जिससे ये आपका जो आईडी कार्ड है वो यहाँ से अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको क्लिक करना है Click make payment link to proceed for payment, यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको पेमेंट की जो तरफ है उधर डायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये वो प्रोसेस है जिसको आपको फॉलो करना है आंसर स्क्रिप्ट के रीवैल्यूएशन के लिए और अपने आंसर स्क्रिप्ट को ऑब्टेन करने के लिए। तो ये वीडियो है रीवैल्यूएशन के प्रोसेस को पूरा हमने यहाँ पर आपके लिए डिस्क्राइब कर दिया। ये आपके ऊपर है कि आप अपने आंसर स्क्रिप्ट की रीवैल्यूएशन करवाना चाहते हैं या नहीं करवाना चाहते। एक चीज़ आप याद रखिएगा कि आपको जब आपके हाथ में आंसर स्क्रिप्ट मिलेगी उसके अंदर अगर कोई आंसर आपके इवैल्यूएटर ने कट कर दिया है इस तरीके से, तो उसके लिए कोई भी मार्क्स फिर नहीं लगाया जाएगा, चाहे तो फिर वो आपका आंसर जो है वो सही ही हो, लेकिन अगर आपके इवैल्यूएटर ने उसको कट कर दिया है तो उसके लिए फिर कोई भी मार्क्स नहीं लगवाया जा सकता है। सिर्फ आपको ये देखना है कि कोई पोर्शन जो है आपके आंसर स्क्रिप्ट के अंदर अनचेक्ड ना हो और टोटलिंग में कोई एरर ना हो। तो ये तो था आज का वीडियो जहाँ पर आपने रीवैल्यूएशन के प्रोसेस के बारे में जाना कि किस तरीके से आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, किस तरीके से आप अपनी आंसर स्क्रिप्ट को मंगवा सकते हो। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।